पंजाब में होकी खिलाडी कर रहा पल्लेदारी सरकार ने नहीं दी नौकरी चोट के बाद खेल से बाहर हुआ पेट पालने को मजबूर पंजाब में खिलाडियों से खेल का एक बड़ा मामला सामने आया है मंजाब का पूर्व टेस्ट लेवल होकी खिलाडी परमजीत कुमार मंडी में पल्लेदारी करने को मजबूर है परमजीत पंजाब के फरीत कोट का रहने वाला है उसके हाथ में कभी होकी हुआ करती थी लेकिन सरकार ने नौकरी नहीं थी मजबूरन परिवार के पालन पोशन के लिए उसके हातों कंदों पर चावल की बोरियां का वजन पढ़ गया आलम यह है कि इस खिलाडी को एक बोरी लोड अनलोड करने के सिर्फ 1.25 रुपए मिलते हैं परिवार का पालन पोशन करने के लिए परमजीत रोजाना 450 बोरियां लोड अनलोड करता है भारते टीम की ड्रेस में इसे पलेदारी करते देख लोग भी दंग रह जाते हैं परमजीत कुमार फरीद कोर्ट में पले बड़े और सरकारी बिजेंद्रा कॉलेज में कोच बलतेज इंदरपाल सिंग बबुद्वारा होकी में दिक्षा प्राप्त की और बाद में बलजिंदर सिंग से कोचिंग ली परमजीत 2009 से पहले केंद्र के साथ रहे पंजाब पुलिस और पंजाब स्टेट इलेक्रिसिटी बोर्ट के लिए तीन साल तक कॉंट्रेक्ट पर होकी खेला पट्याला में अपनी स्वमे के दोरान कुमार अंडर 16 और अंडर 18 होकी नेशनल SAI की सयुक्त टीन का हिस्सा थे जहां टीम ने आंदर प्रदेश के गुंटुर में अंडर 16 नेशनल में रजत पदक जीता था